यात्रा की शुरुआ 16 सप्टम्बर को साहरंपुर से की गई है और तीर महीने की या यात्रा 16 दिसम्बर को गाजयाबाद में एक महा रैली के साथ समापन किया जाएगा जिसमें 15 से 20 लाख लोगों के आने का अनुमान है हमारी यह जो यात्रा है किसी जाती धरम या किसी राजनातिक पार्टी के खिलाफ नहीं है यह एक काले कानून के खिलाफ है जो देश को और समाज को तोड़ने वाला है और उस काले कानून का नाम है हरीजन एक्ट सुप्रीम कोट ने करीब साथ महीने पहले एक आदेश दिया था कि जब भी हरीजन एक्ट में कोई शिकायत आए पहले उसकी जांच कराई जाए जांच के बाद ही अगर जरुत हो तो जेल भेजा जाए वरना तो किसी को परिशान ना किया जाए यह पूरी वोट बैंक की इठाने वाला स्वरन समाज है और मोदी जी का मुझे ऐसा लगता है कि वीपी सिंग जी जैसा हाल होगा इस 2019 के चुनाव में